Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. तो देखिए, उत्तराखंड की महान विभूतियां भाग उनतीस है आज, और इसमें देखेंगे उत्तराखंड के एक ऐसे व्यक्तित्व के बारे में जिसने गढ़वाल यूनियन और गढ़वाली समाचार पत्र के लिए निस्वार्थ भाव से काम किया, साथ ही उत्तराखंड के विभिन्न हिस्सों में सामाजिक एवं राजनीतिक चेतना के लिए भी उत्कृष्ट योगदान दिया। तो दोस्तों, आज के इस टॉपिक में हम बात करेंगे राय बहादुर तारादत्त गैरोला जी के बारे में। ठीक है, इससे पूर्व मैं देखिए उत्तराखंड की महान विभूतियां भाग अट्ठाईस तक उत्तराखंड के विभिन्न महान विभूतियों के बारे में टॉपिक दे चुका हूं। अगर आप नए हैं तो प्लेलिस्ट में जाइए, एक प्लेलिस्ट बनी है वहाँ पे उत्तराखंड की महान विभूतियाँ, वहाँ पे आप इन सभी को देख सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं तारादत्त गैरोला जी के जीवन परिचय के बारे में। ठीक है, तो इनका जन्म हुआ था छह जून अठारह सौ पिचहत्तर को। ठीक है, और जन्म स्थान था दालढूंग गांव, टिहरी गढ़वाल में। इनके पिता का नाम था श्री ज्वालाराम गैरोला जी, और इनका जो पेशा रहा तारादत्त गैरोला जी का, वो वकील भी रहे, ये लेखक भी रहे और इसके साथ साथ संपादक भी रहे ये। ठीक है, तो कुल मिलाकर बोल सकते हैं मल्टी टैलेंटेड पर्सनैलिटी थे तारादत्त गैरोला जी। तो सबसे पहले इन्होंने जो बेसिक एजुकेशन है उसको कंप्लीट किया और उसके बाद ये हायर एजुकेशन के लिए बरेली कॉलेज गए, जहाँ पर इन्होंने बीए पास किया अठारह सौ सत्तानवे में और अच्छे अंकों से बीए परीक्षा पास की, जिसके फलस्वरूप इनको कॉलेज का प्रतिष्ठित टेम्पलटन पुरस्कार मिला। इसके बाद की एमए की शिक्षा के लिए ये इलाहाबाद कॉलेज में चले गए थे और वहीं पे इन्होंने एक साल का कोर्स भी किया था। उसमें वकील का एक साल का कोर्स भी होता था, आप एमए के बाद उसको कर सकते थे और इसके बाद आप प्रैक्टिस शुरू कर सकते थे। तो वकील का कोर्स इन्होंने किया एमए के बाद और फिर उन्नीस सौ एक में देहरादून में वापस आए और वकालत शुरू की इन्होंने। और यहीं से इनके जीवन की जो यात्रा बोलते हैं ना, या टर्निंग पॉइंट बोलते हैं, वो शुरू हुआ। उन्नीस सौ एक में अपने कुछ दोस्तों के साथ इन्होंने सबसे पहले देहरादून में गढ़वाल यूनियन या गढ़वाल हितकारिणी सभा की स्थापना की थी। ठीक है, तो देखिए मैंने उत्तराखंड का जन जागरण, जो गढ़वाल में जन जागरण वाला टॉपिक दिया था, वहाँ पे मैंने आपको बताया है गढ़वाल में जो भी सभाएं बनी थी, सबसे पहली सभा थी गढ़वाल यूनियन या गढ़वाल हितकारिणी सभा। तो इन्हीं के प्रयासों से इसका गठन हुआ था। अच्छे से इसको याद कर लें कब हुआ था, उन्नीस अगस्त उन्नीस सौ एक को। ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण तिथि है, तो इसको आप अच्छे से याद रखें। और प्लेस देहरादून था। ठीक है, तो देखिए इसके बाद देखिए गढ़वाल यूनियन ने काफ़ी अच्छा काम किया और तारादत्त गैरोला जी को भी पहचान मिलने लगी और काफ़ी बीच में ऐसे केसेस भी हुए जो इन्होंने हैंडल किए थे उस टाइम पे। और देखिए गढ़वाल यूनियन के प्रयासों से ही उन्नीस सौ पाँच में एक मशहूर समाचार पत्र गढ़वाली का प्रकाशन प्रारंभ हुआ और तारादत्त गैरोला जी भी इसके संपादक मंडल का हिस्सा बने थे। ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण है गढ़वाल यूनियन के प्रयासों से कब शुरू हुआ था गढ़वाली, उन्नीस सौ पाँच। देखिए उस समय के जो लोग हैं वो बताते हैं कि गढ़वाली उस समय जो गढ़वाली की शैली थी बहुत ही यूनिक थी और गढ़वाली उस समय अनेक जो राष्ट्रीय हिंदी भाषी न्यूज़पेपर थे उनको टक्कर दे रहा था, ठीक है। और इसमें जो योगदान था उसमें जो गढ़वाली लोग थे जुड़े हुए, संपादन विभाग से लेकर विभिन्न विभागों में सभी का योगदान था। तो तारादत्त गैरोला जी भी संपादक मंडल में रहे। और देखिए उस समय ये त्रिमूर्ति काफ़ी फेमस थी, तो क्वेश्चन बन सकता है, इसलिए मैंने यहाँ पे त्रिमूर्ति के बारे में बताना आपको ज़रूरी है। गढ़वाल यूनियन हो या गढ़वाल हितकारिणी सभा की हम बात कर रहे थे, और साथ ही गढ़वाली जो समाचार था, इन सभी कार्य में या क्रियाकलापों में त्रिमूर्ति का बड़ा ही अहम रोल था। और ये त्रिमूर्ति में कौन कौन थे? तारादत्त गैरोला जी, चंद्रमोहन रतूड़ी जी और गिरिजादत्त नैथानी जी, ठीक है। इन तीनों को त्रिमूर्ति कहा जाता था उसमें, काफ़ी फेमस थे इस नाम से, ठीक है। तो यहाँ से गढ़वाली के साथ जुड़ गई है, फिर संपादन वगैरह में भी रह गए। उसके बाद देखिए 1916 में स्थापना होती है कुमाऊं परिषद की, ठीक है। तो कुमाऊं परिषद की स्थापना में भी इनका अहम योगदान रहा। उसके बाद जो कुमाऊं परिषद का देखिए दूसरा अधिवेशन हुआ था हल्द्वानी में 1918 में, महत्वपूर्ण है। कुमाऊं परिषद के दूसरे अधिवेशन की इन्होंने अध्यक्षता की थी, ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण है, अच्छे से याद रखें। तो ऐसे ही कारवां आगे को बढ़ते रहा इनके जीवन का, और काफ़ी काम भी किए इन्होंने इस बीच में, ठीक है, हर जगह सक्रिय रहे। सहयोग आंदोलन जब यहाँ पे हुआ था उत्तराखंड में, उसमें भी सक्रिय रहे थे ये। और देखिए कांग्रेसी मंत्रिमंडल द्वारा 1938 में कुमाऊं लॉज कमेटी का गठन हुआ था, तो इन्हें उस कमेटी का विशेषज्ञ बनाया गया था उसमें, ठीक है। और देखिए कुमाऊनी मैंने जैसा आपको बताया कि जैसे एमए कंप्लीट हुआ, उसके बाद इन्होंने एक साल का सर्टिफिकेट कोर्स किया था वकील का, काफ़ी इन्होंने वकालत भी की। और जितने भी उसमें मामले हुए थे, बोला जाता था कि ये बहुत ही बेस्ट वकील थे, कम से कम फीस लेते थे और दोनों पक्षों को मना लेते थे। बहुत से ऐसे मुकदमे थे जो कोर्ट तक गए ही नहीं, कोर्ट के बाहर ही इन्होंने वादी प्रतिवादी का मुकदमा सुलझा दिया था, ऐसा बोला जाता है इनके बारे में। और जितने भी उसमें कुमाऊं में माली मुकदमे हुए थे उनका इन्होंने पूरा संग्रह किया और गवर्नमेंट से फाइनेंशियली हेल्प लेकर इसको प्रकाशित किया था। किस नाम से? Selected revenue decisions of Kumaon. महत्वपूर्ण है, क्वेश्चन बन सकता है आगामी परीक्षाओं में। Selected revenue decisions of Kumaon किसकी पुस्तक है या किसकी रचना है या किसके प्रयासों से लिखी गई थी? तो ये थे तारादत्त गैरोला जी, ठीक है। तो सब कुछ बढ़िया चल रहा था, काफ़ी जगह पे इनको प्रतिष्ठा वाला पद मिला था और राय बहादुर की इनको उपाधि दी गई थी 1917 में। क्यों दी गई थी ये भी आप जानते हैं। देखिए विश्व युद्ध हुआ था ना, प्रथम विश्व युद्ध में गढ़वाली सैनिकों ने भी भाग लिया था, उसमें हिंदुस्तान के सैनिकों ने भी ब्रिटिश सेना की तरफ से भाग लिया था। तो गढ़वाल में भी इन्होंने, ब्रिटिशर्स ने वादा किया था उसमें प्रथम विश्व युद्ध के दौरान कि अगर हम आप सैनिक दोगे हमें हिंदुस्तान वालों से, तो हम आपको फिर जो विशेष स्वतंत्रता के जो या जो आपका शासन मांग रहे हैं आप, स्वशासन या स्वराज मांग रहे हैं, उस पर चर्चा करेंगे। तो लोगों ने बिलीव किया इस पर। तो बाहर तारादत्त गैरोला जी ने भी यहाँ के युवाओं से अपील की कि आप लोग सेना में जाइए। तो ब्रिटिश शासकों ने इनसे खुश होकर इन्हें राय बहादुर की उपाधि दी थी 1917 में, ठीक है। और बोला जाता है कि 1920 में इन्हें केसर ए हिंद की उपाधि भी दी गई थी, क्योंकि 1917-18 में गढ़वाल क्षेत्र में भीषण अकाल पड़ा था, ठीक है। तो उस अकाल के दौरान इन्होंने एक ट्रस्ट की स्थापना की थी और काफ़ी जगह पर इन्होंने राहत कार्य किए थे। तो इससे खुश हो गए थे ब्रिटिशर्स और 1920 में इन्हें केसर हिंद की उपाधि भी दी थी। बहुत कम बुक्स में दिया गया है ये, जो मैंने जितने भी सोर्स लिए हैं यहाँ पे, ये गढ़वाल की दिवंगत विभूतियाँ।
से पुस्तक से लिया है, ठीक है। और देखिए मैंने आपको बीच में बताया था Uttarakhand Gk वन लाइनर में घनानंद खंडूरी जी ने एक ट्रस्ट की स्थापना की थी अपने छोटे भाई की याद में। उनके छोटे भाई का नाम चंद्रबल्लभ था। तो चंद्रबल्लभ स्मारक छात्रवृत्ति ट्रस्ट जो स्थापित हुआ था मसूरी में, इसकी स्थापना में भी इनका महत्वपूर्ण योगदान रहा, ठीक है। मतलब सजेशन पूरा इनका था खंडूरी जी को कि आप इसको खोलिए, बुद्धि जो बुद्धिजीवी है और टैलेंटेड बच्चे हैं और साथ ही जो साहित्य रचना में संलग्न लोग हैं उनको प्रोत्साहन राशि देंगे हम इस फंड से। और 1921 से लेकर 1933 तक ये इसके सचिव भी रहे थे, ठीक है, महत्वपूर्ण है, सचिव रहे थे। स्थापना भी 21 में हुई थी, ध्यान ध्यान रखेंगे, ठीक है। चंद्रबल्लभ स्मारक छात्रवृत्ति ट्रस्ट, इसकी स्थापना 1921 में हुई थी। पहले सचिव कौन थे? तारादत्त गैरोला जी ही थे और 1933 तक इस पद पर रहे थे। और इसके बाद देखिए जब उन्नीस सौ उनतीस में श्रीनगर में टाउन एरिया स्थापित हुआ था, टाउन एरिया कमेटी, तो श्रीनगर में टाउन एरिया कमेटी के ये अध्यक्ष भी रहे थे, ठीक है। बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट आपको यहाँ पे मिल रहे हैं। हाँ देखिए गढ़वाल में श्रीनगर में टाउन एरिया कमेटी कब स्थापित हुई थी? उन्नीस सौ उनतीस में। पहले अध्यक्ष कौन थे? तारादत्त गैरोला जी थे। उन्नीस सौ उनतीस से लेकर उन्नीस सौ चौंतीस तक ये अध्यक्ष रहे इसके, ठीक है। तो कुल मिलाकर राजनीतिक जीवन में सक्रिय रहे, क्रांतिकारी दृष्टिकोण से देखा जाए तो सक्रिय रहे, ठीक है। और इसके साथ साथ इनका सबसे बड़ा योगदान है साहित्यिक योगदान, जो कि हम हम देखेंगे। तो इन्होंने कुछ रचनाएं हिंदी में की, कुछ रचनाएं इंग्लिश में की और कुछ रचनाएं इनकी अप्रकाशित रह गई, ठीक है। तो देखिए जो साहित्यिक योगदान की मैं बात करूं, इनका एक सदैई रचना है जो कि गढ़वाली काव्य है, करुण रस प्रधान काव्य है ये, ठीक है, ध्यान रखेंगे। आप देखिए कितना अच्छा यहाँ से क्वेश्चन निकल के आ सकता है। तारादत्त गैरोला द्वारा रचित सदेई काव्य में किस रस का उपयोग किया गया है? हिंदी में क्वेश्चन आ सकता है हिंदी वाले सेक्शन में। तो करुण रस प्रधान रचना है। इसके साथ साथ इन्होंने एक रचना और की है, गढ़वाली कवितावली, ठीक है। और इंग्लिश में भी अच्छे राइटर रही है। इंग्लिश में इन्होंने सबसे पहले जो दादू दयाल थे उनके जो पोइट्री थी, उनका जो भी बातें थी उन पर एक पूरा कलेक्शन लिखा जिसको हम बोलते हैं दी सॉन्ग्स ऑफ दादू। और दूसरा देखिए हिमालयन फोकलोर, ठीक है। तो हिमालयन फोकलोर तारादत्त गैरोला और सैरमन ओकले दोनों के प्रयासों से, मिश्रित प्रयासों से है, लेकिन ज़्यादा योगदान तारादत्त गैरोला जी का ही रहा इसमें। और देखिए एक महत्वपूर्ण पुस्तक इन्होंने लिखी लेकिन वो अप्रकाशित रह गई, और पुस्तक का नाम था glimpses into the history of Garhwal. और साथ ही जो उत्तराखंड में धार्मिक कर्मकांड थे या जादू टोना था, इस पर भी एक पुस्तक लिख रहे थे ये हिमालयन मैजिक। तो ये दोनों बुक्स अप्रकाशित रह गई, ठीक है, पब्लिश नहीं हो पाई ये। तो आपको याद तो रखना ही होगा कि ये रचना किसकी है, तारादत्त गैरोला जी की है। तो कुल मिलाकर देखिए वकालत के क्षेत्र में हो, इसके साथ साथ जागरूकता के क्षेत्र में हो, सामाजिक क्रियाकलापों के क्षेत्र में हो या राजनीति के क्षेत्र में हो, और साथ ही साहित्य के क्षेत्र में हो, बड़े ही मतलब ये एक हिसाब से पहुंचे हुए व्यक्तित्व थे, ठीक है। तो ये साहित्यिक योगदान है, महत्वपूर्ण है।
देखिए इन्होंने जो हमारे हिंदी में पहले डीलीड व्यक्ति है पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल जी, इनको 1933 में डीलीड की उपाधि दी गई थी क्योंकि इन्होंने हिंदी स्कूल ऑफ निर्गुण निर्गुण पोइट्री वाला इन्होंने जो रिसर्च किया था इसके लिए मिला था। तो पीताम्बर जी को भी इन्होंने काफ़ी सहयोग किया था रिसर्च में, ठीक है। और देखिए 1937 में स्थापित गढ़वाल साहित्य परिषद की स्थापना में विशिष्ट योगदान दिया था। एक और महत्वपूर्ण की पॉइंट आपको मिल गया, गढ़वाल साहित्य परिषद की स्थापना कब हुई थी? 1937 में हुई थी। इसमें बहुत से लोग थे, केवल तारादत्त गैरोला जी नहीं थे, लेकिन गैरोला जी, पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल जी, इसके साथ साथ अन्य उस समय के जो लोग थे, चर्चित लोग थे, उन सभी के प्रयासों से गढ़वाल साहित्य परिषद की स्थापना हुई थी सैंतीस में, ठीक है। और एक पॉइंट मैंने पहले नहीं बताया आपको, यहाँ पे बताऊंगा क्योंकि इतना विशेष नहीं है। देखिए तारादत्त गैरोला जी और उनके सहयोगियों के प्रयासों से 1904 में सरोला सभा की स्थापना हुई थी, ठीक है। तो ये उतना एक कोई स्पेशल पॉइंट नहीं है क्योंकि सरोला जो सभा थी ये ब्राह्मणों की सभा थी, ठीक है। ब्राह्मण वर्ग के जो अधिकार थे उसमें, ब्राह्मण वर्ग में शिक्षा को विकसित करने के लिए, ब्राह्मण वर्ग के जितने भी राइट्स थे उनको संरक्षित रखने के लिए 1904 में सरोला सभा की स्थापना हुई थी, ठीक है। लेकिन ये एक जाति विशेष सभा थी तो इसका कोई इतना महत्वपूर्ण रोल नहीं रहा उस समय। ब्राह्मणों के लिए विशेष कार्य रहे तो, लेकिन जो अन्य वर्ग थे उसमें, ठीक है, समाज में क्षत्रिय वर्ग या अन्य जो वंचित वर्ग हैं वो काफ़ी इनसे खेद यहाँ पे प्रकट किया था कि आपने अपनी सभा बना ली। तो एक कंट्रोवर्सी रही थी ये सभा इनके लिए, सरोला सभा, ठीक है। तो ये सभी महत्वपूर्ण पॉइंट हैं तारादत्त गैरोला जी के बारे में। देखिए छत्तीस वर्ष की उम्र में ही इन्हें बात की बीमारी जो हम बोलते हैं ना गठिया, तो गठिया की बीमारी से पीड़ित हो गए थे और लगभग तीस साल तक इस बीमारी से पीड़ित रहे और अंततः सत्ताईस मई 1940 को ये पंचतत्वों में विलीन हो गए थे, ठीक है। लेकिन अपने संपूर्ण जीवन में काफ़ी अच्छे अच्छे कार्य किए इन्होंने। मेनली मैं बोलूँगा जो इनका कार्य रहा वकालत से इन्होंने काफ़ी लोगों को ब्रिटिश सजाओं से बचाया था उस समय। और साथ ही दूसरा मैं जो इनका अच्छा कार्य कार्य बोलूँगा वो आ, आपका गढ़वाली समाचार पत्र में जो इनकी भूमिका रही थी, ठीक है। इसके साथ साथ देखिए इनको राय बहादुर की उपाधि दी गई, ये महत्वपूर्ण पॉइंट है और इनकी जो रचनाएं हैं उनको भी आप अच्छे से याद रख लें, ठीक है। तो दोस्तों ये था उत्तराखंड की महान विभूतियां भाग 29। वीडियो थोड़ा भी अच्छी लगी हो तो यार लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें। काफ़ी लोगों के मेरे को मैसेज आते हैं कि नोटिफिकेशन नहीं आता नई वीडियो का, भाई बेल आइकन नहीं दबाया तो कहाँ से आएगा नया नोटिफिकेशन वीडियो का, ठीक है। और साथ ही देखिए काफ़ी लोगों का ये भी कमेंट था कि देखिए जो आपकी ई बुक है, ये चार ई बुक आप ज़रूर लें दोस्तों, जो नए लोग इस वीडियो को वॉच कर रहे हैं। पहला है देखिए उत्तराखंड ज्ञान कोश, दूसरा है देखिए उत्तराखंड का संक्षिप्त इतिहास, इसके साथ साथ अगला देखिए Uttarakhand Gk वन लाइनर भाग एक, Uttarakhand Gk वन लाइनर भाग दो, एक हज़ार उत्तराखंड के यूनिक जीके वन लाइनर इसमें है, एक हज़ार जीके वन लाइनर इसमें है, ठीक है। तो बहुत ही नाम मात्र मूल्य में ये आपको मिल जाएंगे। ये केवल ऑनलाइन ई बुक है जिसका लिंक, इसको अगर आपने परचेज करना है, लेना है, तो ये मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है इसका लिंक, ठीक है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए या इंस्टा मोजो के इस पेज पे जाइए मेरे, वहाँ पे आप डायरेक्टली इसको बाय कर सकते हैं और आप अपने मोबाइल फ़ोन में या लैपटॉप में कहीं पे भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं इस ई बुक को। और अगर आप चाहें तो इसको प्रिंटिंग भी करवा सकते हैं क्योंकि ये ए फोर फ्रेंडली है, ठीक है। ए फोर जो।